एक जमाने में देश में bsp और mayawati का डंका बजता था, लेकिन अब देश भर में छोड़िए, उत्तर प्रदेश में ही bsp कहीं गुम होती हुई नजर आ रही है। 2024 में हुए लोकसभा चुनावों में bsp का एक भी प्रत्याशी नहीं जीत सका, तो वहीं अब bsp ने विधानसभा उपचुनावों के लिए अपने प्रत्याशी उतारने का ऐलान किया है। लेकिन उससे पहले ही mayawati को एक बड़ा झटका लगा है। यूपी में होने वाले विधानसभा उपचुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख mayawati को बड़ा झटका लगा है। अलीगढ़ से बसपा की प्रत्याशी रही डॉक्टर Charu Kain ने Congress का दामन थाम लिया है। महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष अलका लांबा ने Charu Kain को पार्टी की सदस्यता दिलाई। Charu Kain 2022 में अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट से बसपा की प्रत्याशी थी और यहां उपविजेता रही थी। चारू को 66,000 से ज्यादा वोट मिले थे। चारू के Congress में शामिल होने से न सिर्फ bsp को झटका लगा है, बल्कि सपा में भी हलचल बढ़ गई है। अभी सपा Congress में सीटों के बंटवारे को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ है। ऐसे में समाजवादी पार्टी से विधायकी की तैयारी कर रहे नेताओं में खलबली भी मची है। कहा जा रहा है कि Charu Kain खैर के लिए मजबूत उम्मीदवार हो सकती है। चारू जाटव समाज से आती है। इनकी शादी बाहुबली जाट नेता तेजवीर सिंह गुड्डू के बेटे कार्तिक से हुई है। इनके परिवार में कई जिला पंचायत सदस्य हैं। Congress में शामिल होने के बाद Charu Kain ने कहा कि राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के महिलाओं से जुड़े अभियान से प्रभावित होकर वो पार्टी से जुड़ी है। उन्होंने कहा कि भाजपा शासनकाल में महिलाओं के खिलाफ अपराध बढ़ते जा रहे हैं, जो शर्म और चिंता की बात है। महिलाओं को काम के हिसाब से समान वेतन भी नहीं मिल रहा है। Congress ही महिलाओं की सच्ची हितैषी है। इस दौरान ये mayawati के लिए बड़ा झटका इसलिए भी है क्योंकि अभी तक बसपा उपचुनाव से दूरी बनाकर रखती रही है, लेकिन इस बार पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतरने का ऐलान कर रही है। कई सीटों पर प्रत्याशियों का चयन भी हो चुका है। mayawati खुद और उनके भतीजे आकाश आनंद खुद उपचुनाव में सफलता के लिए लगातार तैयारी कर रहे हैं, लगे हुए हैं। यूपी में 2007 के बाद से ही बसपा की स्थिति लगातार खराब हो रही है। 2012, 2017 के विधानसभा चुनाव हारने के बाद 2022 में तो बसपा एक सीट पर ही सिमट गई। 2019 के अगर लोकसभा चुनाव की बात करें तो फिर समाजवादी पार्टी से ज्यादा सांसद उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी लेकर आई थी। समाजवादी पार्टी के जहां 5 सांसद थे तो वहीं bsp के 10 सांसद सदन में थे, लेकिन इस बार उनका एक भी प्रत्याशी चुनाव नहीं जीत सका। बहुत सी कुछ ऐसी सीटें थी जहां पर उनकी जमानत भी जब्त हो गई। आपको बता दें कि भाजपा के खिलाफ समाजवादी पार्टी की स्थिति लगातार सुधर रही है, लेकिन bsp की स्थिति यूपी में खासी कमजोर होती जा रही है। लोकसभा चुनाव में तो सपा Congress गठबंधन ने भाजपा को करारी चोट दी है। अब इसके बाद Charu Kain, जो कि bsp की एक बड़ी नेता मानी जाती थी, वो अब Congress में शामिल हो गई है और अब खैर से माना जा रहा है कि Congress उन्हें अपना उम्मीदवार बना सकती है। हालांकि जब उपचुनाव में प्रत्याशियों का ऐलान होगा तब पता चल पाएगा कि Charu Kain Congress से चुनाव लड़ रही है या नहीं। लेकिन फिलहाल ये माना जा रहा है कि कांग्रेस उन पर खैर विधानसभा सीट से दाव खेल सकती है।